So guys data structures and algorithms के इस कोर्स में हम लोगों ने एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप के बारे में पढ़ा था अपने पिछले वीडियो में, और आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप कुछ नहीं है, बस इंट फ्लोट जैसा एक नया डेटा टाइप है जिसपे हमने कुछ अपने सेट ऑफ वैल्यूज़ और ऑपरेशंस को डिफाइन किया हुआ है। अब एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप जो होता है ना, उसको हम लोग Object Oriented Programming से डायरेक्टली लिंक कर सकते हैं। एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप बना था अपने कस्टम डेटा टाइप बनाने के लिए कि आप अपने यूज़र को उसके काम के डेटा टाइप दे सको बनाकर। अब यहाँ पर मैंने क्या किया है ना, एक वन नोट नोटबुक बना ली है, मैंने एक नोटबुक नाम से फोल्डर बना लिया है। मैं चाहता हूँ आपको फोल्डर हायरार्की भी दिखाता रहूँ मैं जिस तरह से कर रहा हूँ काम यहाँ पर, क्योंकि जब मैं जिप करके आप, बाद में आपको दूंगा इस चीज़ को तो आप लोगों को पता रहेगा कि कहाँ पर क्या चीज़ है। तो ये मैंने एक वन नोट नोटबुक बनाई हुई है और यहाँ पर एल्गोरिदम्स डॉट वन के नाम से वन नोट नोटबुक है जिसमें मैं सारी की सारी नोटबुक्स बनाऊंगा। इसमें मैंने टाइम कॉम्प्लेक्सिटी का जो क्वेश्चन है वो प्रैक्टिस सेट सॉल्व करवाया था। अब मैं यहाँ पर एक नया सेक्शन बना लूँगा, इसका नाम मैं रख देता हूँ ADTs, और यहाँ पर हम लोग कंटिन्यू करते हैं ADTs का डिस्कशन। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक पेन ले लेता हूँ सबसे पहले और आप लोगों को फिर बताता हूँ ADTs के बारे में। तो ADTs सबसे पहले हम लोग एक बार और लिख लेते हैं कि जो ADTs हैं, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, मैं थोड़ी सी लाइन यहाँ पर ले आता हूँ, रूल लाइंस थोड़ा सा अच्छा लगता है ये। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि लिखूँगा ADTs हमारे जो होते हैं, ADT लिख देता हूँ यहाँ पर। और थोड़ा सा ये रहेगा कि जब मैं इस तरह से लिखूँगा ना तो आप लोग जब पढ़ोगे तो आप लोगों को थोड़ा सही लगेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर बस सिर्फ ADTs लिख देता हूँ। अब जो हमारे ADTs होते हैं ना वो क्या होते हैं, अब मैं यहाँ पर लिखता हूँ जो ADTs हैं हमारे वो क्या है। ADTs हैं हमारे सबसे पहले तो सेट ऑफ वैल्यूज़, ठीक है, set of values plus set of operations on them, ठीक है, प्लस सेट ऑफ ऑपरेशंस। अब इसका मतलब क्या हुआ, हम एक काम करेंगे, ठीक है, हम लोग यहाँ पर इसको कंपेयर करेंगे इंट डेटा टाइप से, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को इंट डेटा टाइप के बारे में बताऊंगा, जो कि हम लोग जानते ही हैं यार, इंटीजर डेटा टाइप हमारा जो इंट डेटा टाइप होता है हमारा वो क्या होता है। आप 9 उसमें स्टोर कर सकते हो, आप उसमें 10 स्टोर कर सकते हो, आप उसमें 12 स्टोर कर सकते हो, कोई भी इंटीजर आप उसमें स्टोर कर सकते हो। क्या जब आप 9 प्लस 12 लिखते हो और आप लोग को 21 जवाब मिलता है, क्या आपको पता होता है ये कैसे आया, ये जो 21 जवाब है ये कैसे आया? अब देखो, जो कंप्यूटर के अंदर ये इंटीजर स्टोर्ड है वो 0 और 1 के फॉर्म में स्टोर्ड है, ये तो आप जानते ही हो। कभी भी आपके पास स्टोर्ड होगी कोई भी डेसिमल वैल्यू, वो बाइनरी में आपके कंप्यूटर में कहीं ना कहीं बिट्स में स्टोर्ड है। अब जब ऑपरेशन करना होगा उन दो इंटीजर्स पर, अब ये क्या है, प्लस एक ऑपरेटर ही है, ठीक है, ये एक ऑपरेटर ही है और कुछ नहीं है। अब ये ऑपरेटर इंसान की तरह तो जोड़ेगा नहीं, ऐसा तो ये करेगा नहीं कि भाई 12 को यहाँ रख लो, 9 को यहाँ रख लो, यहाँ पर प्लस का निशान लगा लो, 9 2 होता है 11, एक कैरी ओवर, और ये इंसान की तरह कैलकुलेशन ऐसे नहीं करता है, ये बिट्स में करता है ऑपरेशन और इसका अपना तरीका होता है ऑपरेशंस को परफॉर्म करने का।
अब यहाँ पर क्या है कि 9 प्लस बारह इक्कीस आ गया है, लेकिन हमें पता नहीं है कि ये 21 कैसे आया, यानी कि ये डिटेल्स हमसे एब्स्ट्रैक्टेड है। क्या है? डिटेल्स एब्स्ट्रैक्टेड है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एरो लगाकर, डिटेल्स जो है वो एब्स्ट्रैक्टेड है, तो डिटेल्स एब्स्ट्रैक्टेड, ठीक है, तो डिटेल एब्स्ट्रैक्टेड है हमसे, हमसे छुपी हुई है और हमें नहीं पता कि ये चीज़ कैसे हुई, लेकिन हाँ हमें इतना पता है क्या हुआ और हमें ये पता है कि जो हमको जवाब मिलने वाला है इक्कीस वो एकदम करेक्ट मिलने वाला है नौ प्लस बारह का। तो इंटीजर जिस तरह से एक डेटा टाइप है, इंटीजर एक एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप नहीं है, एक प्रिमिटिव डेटा टाइप है। इंटीजर के जैसा मैं एक अपना डेटा टाइप बना सकता हूँ। मान लो मैं एक माई एरे नाम का डेटा टाइप बनाना चाहता हूँ। अब आप कहोगे एरे तो ऑलरेडी होता है C Language में, लेकिन मैं एक स्पेशल तरह का एरे बनाना चाहता हूँ और मैं उसको डिफाइन कर रहा हूँ कि उसमें मुझे क्या चाहिए। तो मैं यहाँ पर इसको एक नए तरह का डेटा टाइप बनाना चाहता हूँ जिसमें मैं कुछ अपनी प्रॉपर्टीज़ देखना चाहता हूँ और अपने हिसाब से इसको जो है कस्टमाइज़ करना चाहता हूँ, वो मैं कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं कह रहा हूँ कि जो मेरा माई एरे है ना, उसके अंदर मैं कुछ इस तरह से रखना चाहता हूँ उसको कि ये एक एरे रहे, ठीक है, और इसका एक टोटल साइज़ रहे, टोटल अंडरस्कोर साइज़, उसी के साथ साथ इसका एक यूज्ड साइज़ रहे। अब मैं इन, इनके बारे में आप लोगों को बताऊंगा। ये ADT मैंने डिफाइन किया है यूज्ड अंडरस्कोर साइज़, ठीक है, और उसके बाद एक एड्रेस हो, बेस एड्रेस, तो मुझे बेस एड्रेस लिखना चाहिए यहाँ पर, मैं बेस एड्रेस लिखूंगा, बेस एड्रेस या पॉइंटर, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा बेस एड्रेस, यानी कि जो भी बेस एड्रेस है हमारा वो बेस एड्रेस। तो ये तीन चीज़ें मेरी क्या करेंगी, इसके डेटा को रिप्रेजेंट करेंगी, ठीक है। जो भी मेरा माई एरे ADT बन रहा है, सेट ऑफ वैल्यूज़ का रिप्रेजेंटेशन वो ये है, ठीक है। तो इसको मैं ऐसे कर देता हूँ और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ प्लस, यानी कि सेट ऑफ ऑपरेशंस। इस पे मैं कुछ ऑपरेशंस डिफाइन कर सकता हूँ। वो ऑपरेशंस क्या हो सकते हैं, वो ऑपरेशंस कुछ भी हो सकते हैं, वो मेरी मर्जी है मैं क्या रखूँ। इसमें मैं मैक्स ऑपरेशन डिफाइन कर सकता हूँ कुछ इस तरह से। मैं गेट ऑपरेशन यहाँ पर कहूँगा कि मुझे गेट ऑपरेशन चाहिए इसमें, फिर सेट ऑपरेशन चाहिए। सेट क्या करेगा, गेट के अंदर आई आएगा, क्योंकि मैं चाहूँगा कि मुझे वो इंडेक्स मिल जाए जो भी मैं इस एरे के अंदर से वैल्यू लेना चाहता हूँ। फिर मैं चाहूँगा कि आईथ इंडेक्स मेरी सेट हो जाए इस नंबर से। फिर उसी के साथ साथ मैंने और भी आप लोगों को ऑपरेशंस बताए। अब यहाँ पर अगर मैं ऐड करना चाहता हूँ और इसको एक दूसरा एरे देना चाहता हूँ तो मैं चाहूँगा कि ये ऐड कर दे उसमें वो एरे और रिटर्न कर दे एक नया एरे। तो इस तरह के ऑपरेशंस हम बहुत सारे डिफाइन कर सकते हैं और हम अपना एक कस्टम डेटा टाइप बना सकते हैं। तो एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप मैंने एक माई एरे बना लिया है, बट यहाँ पर मैं एक बार और जाना चाहूँगा उस डिटेल में जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि एरेज जो है वो मेमोरी में किस तरह से रहते हैं। तो इस नोटबुक में एक और पेज हम लोग बनाएंगे और यहाँ पर मैंने वन नोट रिसेंटली इस चैनल पर यूज़ करना स्टार्ट किया है, क्योंकि मुझे लगता है कि यार थोड़ा सही रहेगा हम लोग अगर वन नोट यूज़ करें तो काफ़ी मुझे इसका इंटरफेस ठीक ठाक लगा।
जैसे कि मैंने यहाँ पर एक नया पेज बना दिया, मैं इस पेज में वापस आ सकता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देखो नया पेज में बना रहा हूँ, मैं चाहता हूँ आप लोग को भी दिखता रहे मैं किस तरह से कर रहा हूँ काम, क्योंकि मैं एब्स्ट्रैक्शन नहीं करना चाहता यार। मैं चाहूँ तो इसको काट सकता हूँ, but I want you to see यार कि मैं कैसे कर रहा हूँ इसको, वन नोट कैसे यूज़ कर रहा हूँ, कल आप भी कर पाओ यूज़। तो कम से कम किस तरह से मैं वीडियोस बना रहा हूँ वो भी आप देखो, मैं चाहता हूँ, ठीक है। सो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जो मेमोरी रिप्रेजेंटेशन मैंने बनाया था तो मैं वापस से वही डायग्राम बनाऊँगा। तो मैं काम करता हूँ, यहाँ पर मैं शेप्स इंसर्ट करता हूँ और उसको शेप इंसर्ट करके मैं थोड़ा अच्छे से बना पाऊँगा। तो इंसर्ट शेप, कहाँ गए शेप, एक्चुअली ड्रॉ में होते हैं शेप, ओके। सो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि ड्रॉ में यहाँ पर आके एक, आ, एक रेक्टेंगल बनाऊंगा, ठीक है, एक सिंपल सा रेक्टेंगल। यहाँ पर मान लो मैंने एक रेक्टेंगल बना लिया, ये मेरी मेमोरी है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूंगा ये मेरी मेमोरी है, मेन मेमोरी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा मेमोरी, तो ये मेरी मेमोरी है। मेमोरी का मतलब होता है रैम, और मेरी जो मेमोरी है उसकी सहायता से मैं क्या करूँगा, मैं अपने प्रोग्राम को सबसे पहले मेमोरी में लोड करूंगा, उसकी सहायता से अपने प्रोग्राम को चलाऊंगा। तो सबसे पहले क्या होगा, ये प्रोग्राम मेन मेमोरी में लोड होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया मेमोरी, ठीक है, ये मेरी मेमोरी है। अब इस मेमोरी में मैंने आप लोगों को बताया था कि हमारे पास बहुत सारे सेगमेंट्स होते हैं, जैसे कि, आ, हमारे पास सबसे पहले एक कोड सेगमेंट होता है जिसके अंदर सारा कोड होता है। तो मैं यहाँ पर एक काम करूँगा कि एक लाइन बना दूंगा यहाँ पर कुछ इस तरह से, एक बहुत ही रफ लाइन। यहाँ पर ये कोड सेगमेंट है, ठीक है, यहाँ पर मैं कोड सेगमेंट लिख देता हूँ। फिर हमारे पास, मैंने आप लोगों को बताया था पहले वीडियो में कि हमारे पास कुछ इनिशियलाइज्ड और अनइनिशियलाइज्ड सेगमेंट्स होते हैं, वो भी यहाँ पर आ गए। यू एंड आई लिख देता हूँ इसको। फिर उसके बाद जो मेन बात मैं करना चाहता हूँ, मैं करना चाहता हूँ स्टैक और हीप की। तो ये है स्टैक और ये है हीप। जो स्टैक होती है वो होती है स्टैटिक मेमोरी, हीप होती है डायनामिक मेमोरी। ये हम लोगों ने देख लिया है। अब अगर मुझे एक एरे बनाना है तो मैं क्या कर सकता हूँ, या तो मैं एरे को स्टैक में बना लूँ, जैसे कि मेन फंक्शन की अगर स्टैक मेरी ये है, ठीक है, ये मेरी मेन की स्टैक है, यहाँ पर मैं मेन लिख देता हूँ, तब या तो मैं एरे यहाँ पर बना लूँ, ठीक है, कुछ इस तरह से, और उसके अंदर की वैल्यू सारी इन डब्बों में आ जाएं, या फिर मैं क्या करूं, यहाँ पर सिर्फ एक पॉइंटर बना लूं, एक इंटीजर पॉइंटर बना लूं। पॉइंटर क्या होता है, जो कि स्टोर करता है वैल्यू। मैंने आप लोग को बताया था कुछ वीडियोस में पहले कि पॉइंटर एक बाल्टी की तरह है जो कि पानी स्टोर करती है, पॉइंटर एक एड्रेस स्टोर करता है। तो पॉइंटर एक कंटेनर ही है, बिल्कुल बाल्टी की तरह, जो कि स्टोर करता है एड्रेस किसी दूसरे इंटीजर का, अगर वो इंटीजर पॉइंटर है तो, ठीक है। तो या तो मैं ये पीटीआर ले लूँ यहाँ पर स्टैक में, और मैं कहूँ कि यार मुझे हीप में थोड़ी सी मेमोरी दिलवा दो। अब यहाँ पर मैं हीप में कुछ मेमोरी रिक्वेस्ट कर लूँ, और ये हीप यहाँ पर है, इस लोकेशन में यहाँ पर मैं कुछ मेमोरी रिक्वेस्ट करके इसके पहले एड्रेस से पॉइंट करा लूँ, और मैं यहाँ पर अपना एरे जो है वो रिक्वेस्ट कर सकता हूँ। उसकी जो इंडिसेस रहेंगी वो रहेंगी 0 1 2 3 4, ठीक है, इस तरह से उसमें कुछ वैल्यूज़ मैं डाल सकता हूँ, 7 8 12 27 88, वो मेरी मर्ज़ी है मैं क्या डालूँ, ठीक है। सो इस तरह से मैं अपना एक ये बना सकता हूँ एरे। तो एरे को बनाने का मैंने आप लोगों को बता दिया। उसका सिंटेक्स क्या है, सी प्लस प्लस में आप न्यू ऑपरेटर यूज़ कर सकते हो, क्योंकि हम प्राइमरीली सी यूज़ कर रहे हैं, तो मैं कहूँगा इंट स्टार मेलॉक इंट स्टार मेलॉक, अगर एन साइज का एरे बनाना है तो एन मल्टीप्लाई बाय यहाँ पर स्टार और फिर साइज ऑफ ऑपरेटर और फिर उसके बाद इंट। तो आपके आर्किटेक्चर में इंटीजर जितना भी ले रहा है ये वैल्यू उतनी होती है। अगर चार ले रहा है तो चार होती है, वरना दो होती है। जितनी भी बाइट ले रहा है इंटीजर आपकी ये वैल्यू उस हिसाब से सेट हो जाती है, ठीक है। सो आई होप ये चीज़ क्लियर हो गई आप लोगों को। अब ये इस तरह से आप एरे बना सकते हो, हीप में आप बना सकते हो, स्टैक में। अब आप लोग को अगर ये एरे बड़ा करना है, मैंने आपको बताया था आप इस एरे को रिसाइज डायरेक्टली नहीं कर सकते, आप रीएलॉक की मदद से भी नहीं कर सकते। कुछ कमेंट आ रहे थे कि हम रीएलॉक की मदद से तो रिसाइज कर सकते हैं एरे को, लेकिन आप रीएलॉक की मदद से डायरेक्टली रिसाइज नहीं कर सकते एरे को। आप रीएलॉक की मदद से क्या कर सकते हो, दूसरी मेमोरी रिक्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है, लेकिन आप सेम मेमोरी को यहाँ पर एक्सटेंड नहीं कर सकते, ठीक है। और यहाँ पर देयर इज़ नो गारंटी कि ये एक्सटेंड हो जाए, तो can not extend using realloc, ठीक है। तो आप रीएलॉक की मदद से इस तरह से इसको एक्सटेंड नहीं कर सकते। आप एक नई मेमोरी बना सकते हो और फिर पीटीआर को उसके बेस एड्रेस पे आपको पॉइंट कराना पड़ेगा अगर आप चाहते हो कि रिसाइज करना है एरे तो। लेकिन वो सब चीज़ें हम बाद में देखेंगे। बस मैं आप लोग को ये समझाना चाहता था कि जो स्टैक है उसमें आप लोग एक एरे को रिक्वेस्ट कर सकते हो, आप हीप में भी रिक्वेस्ट कर सकते हो in the form of dynamic memory. तो मैं वापस से यहाँ पर आ जाऊँगा और यहाँ पर मैं इसको लिख देता हूँ एक, यहाँ पर अगर मैं टाइप कर दूँ और यहाँ पर मैं लिख दूँ स्टैक, ऐसा मैं क्यों लिख रहा हूँ पता है, यहाँ पर लिख कर आ जाएगा। अगर मैं लिखूंगा ना स्टैक हीप, यहाँ पर लिख कर आ जाएगा एक्चुअली, तो वो चीज़ जो है आप लोग को फिर यहाँ पर देख के पता चल जाएगी जब मैं नोटबुक आपको दूंगा तो। और यहाँ पर मैं ADTs लिख देता हूँ, ठीक है, और ये ADTs है, ये स्टैक हीप है, ठीक है। तो ये ADTs यहाँ पर मैंने लिख दिया है एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप्स। तो एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप हमने देखा set of value, set of operation, int की तरह ही हम एक अपना माई एरे बना सकते हैं जिसमें कि हम डिफाइन करेंगे total size, use size, base address, और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अपने कुछ ऑपरेशंस जो है उस पर डिफाइन करेंगे। और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ यह है रिप्रेजेंटेशन, और उसके बाद हमारे पास आ जाएगा ऑपरेशंस, ये है ऑपरेशंस, ऑपरेशंस। तो ये है हमारे कुछ ऑपरेशंस जो कि हम उस एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप पर लगाना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से एरो भी लगा देता हूँ, ज़्यादा खिचपिच नहीं किया इस बार मैंने, and I am proud of that. आप लोग को देख के बहुत अच्छे से समझ में आएगा। अब किस तरह से हम उसको कोड करेंगे, अगर मैं इसकी बात करूँ आप लोगों से तो उसका भी मैं आप लोगों को आइडिया दे देता हूँ। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर इसका जो ये है वो सेट कर देता हूँ मैं, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कोड, ठीक है। ये जो कोड है इसका वो कुछ इस तरह से होगा। यहाँ पर मैं असेंबली कोड लिख रहा हूँ, ठीक है, ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि यहाँ पर मैंने कौन सा पेज में क्या किया हुआ है। तो कोड की बात मैं करता हूँ, देखो कोड हम अगर C लैंग्वेज में कर रहे हैं तो स्ट्रक्चर की मदद से करेंगे, ठीक है। तो मैं C लैंग्वेज में कोड लिखूंगा, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ C language कोड, ठीक है, कुछ इस तरह से लिख देता हूँ C Language कोड। और C Language में अगर मैं कोड लिख रहा हूँ तो मैं क्या करूँगा, ऑब्वियसली मैं स्ट्रक्चर्स का यूज़ करूँगा। और स्ट्रक्चर का यूज़ करने के लिए मैं स्ट्रक्ट कीवर्ड यूज़ करूँगा। और यहाँ पर देखो मैं किस तरह से इस माई एरे को कन्वर्ट करूँगा। तो ये माई एरे आप लोग देख रहे हो, उसकी रिप्रेजेंटेशन में क्या क्या है, टोटल साइज है, यूज साइज है, बेस एड्रेस है। तो ये क्या है सबसे पहले ये मैं आप लोगों को बता देता हूँ। मान लो मैं एक एरे बना रहा हूँ, ठीक है, मान लो एक एरे मैंने बनाया, यहाँ पर थोड़ा सा कलर चेंज करते हैं और मैं यहाँ पर जो एरे है हमारा वो बनाऊँगा। तो मान लो मैंने यहाँ पर एक एरे बनाया जिसके अंदर मान लो क्षमता है स्टोर करने की लेट अस से ट्वेंटी एलिमेंट्स, ठीक है, लेट अस से, या फिर थोड़ा छोटा ही रखता हूँ इसको मैं, क्योंकि मैं छोटा बना रहा हूँ तो जितने एलिमेंट हैं उतना ही रखता हूँ। मान लो ये मेरा एरे जा रहा है ज़ीरो वन टू थ्री फोर और फाइव, कुछ इस तरह से मान लो ये आ गया है। तो यहाँ पर मैं इसमें छः एलिमेंट स्टोर कर सकता हूँ, ज़ीरो टू फाइव, ठीक है। अब ये मेरा जो सिक्स होगा वो टोटल साइज हो जाएगा, जो टोटल साइज है वो मेरा क्या हो जाएगा, सिक्स एलिमेंट्स को स्टोर करने का मेरा टोटल साइज है। अब ज़रूरी नहीं है मैं कि छः के छः सारे के सारे एलिमेंट्स यूज़ करूँ, मैं इसमें से सिर्फ तीन एलिमेंट्स भी यूज़ कर सकता हूँ। तो मैं यहाँ पर कुछ वैल्यूज़ दे दूँगा सेवनटीन, एटीन, ट्वेंटी टू, और ये जो है ये मेरे सेव्ड रहेंगे। ये एक्स्ट्रा मेमोरी मेरी जो है ये फॉर लेटर यूज़ रहेगी कि कभी मुझे एक्सटेंड करना पड़ गया एरे तो मैं इसको यूज़ कर लूँगा। तो इसका मुझे फ़ायदा ये होगा कि कभी मुझे इंसर्शंस करने हैं इस एरे में तो मैं खिसका सकता हूँ सारे एलिमेंट्स को। लेकिन अगर मैंने एरे को उतना ही लंबा डिफाइन किया जितना लंबा वो होता है तो शायद मुझे दूसरा एरे पूरा बनाना पड़ेगा, उसमें कॉपी करना पड़ेगा। तो मैं खिसकाना ज़्यादा बेहतर समझता हूँ। अगर मैं खिसकाना ज़्यादा बेहतर समझता हूँ तो मैं माई एरे नाम का ADT बना लूँगा। क्या करूँगा, मैं माई एरे नाम का ADT बना लूँगा। अब ये आपकी मर्जी है कि आप क्या अपना एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप डिफाइन करते हैं। अगर आप एरे एब्स्ट्रैक्ट डेटा टाइप के तौर पे इस तरह से रिप्रेजेंट और उसमें ऑपरेशंस करना चाहते हैं तो ये मैंने उसका ब्लूप्रिंट लिख दिया है और इसको एक डेटा स्ट्रक्चर का रूप दिया जा सकता है। इसको हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में। मैं C Language में आपको करके दिखाऊंगा। और हम लोग क्या करेंगे, स्ट्रक्चर का यूज़ करेंगे जिसमें टोटल साइज होगा, यूज साइज होगा, बेस एड्रेस होगा। बेस एड्रेस क्या होगा, बेस एड्रेस उस पहले एलिमेंट का एड्रेस होगा जहाँ पर एरे पॉइंट कर रहा है। तो एक पॉइंटर होगा जो कि स्टोर करेगा इसका एड्रेस, जो भी मेरा ये आ, पहला एलिमेंट है जीरोथ इंडेक्स वाला, ताकि मैं इस एरे को एक्सेस कर सकूँ। अब आप लोग को पता है कि जो एरे है वो कंटिगुअस ब्लॉक्स ऑफ मेमोरी होता है, तो इसकी जो लेंथ है जो कि छः एलिमेंट को स्टोर करने की क्षमता है, इसको मैं कभी आगे जाके एक्सटेंड नहीं कर सकता, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि जो आगे की मेमोरी होगी, जो कंटिगुअस ब्लॉक्स हैं एरे में, हमारे पास सबसे बड़ी रिक्वायरमेंट जो है वो ये है कि हमें कंटीगुअस ब्लॉक्स ही चाहिए। अगर मान लो आपने किसी कॉलोनी में घर खरीदा है, घर नंबर वन, मकान नंबर दो, मकान नंबर तीन, चार, पाँच, छः, तो हो सकता है मकान नंबर सात जो आपका जो भी ओनर है वो किसी और को बेच दे, अगर आपने नहीं खरीदा है वो, तो आपको क्यों मिलेगा वो? तो अगर आप कहते हो कि मुझे भी सात ही दे दो, तो ज़रूरी नहीं है ना, वो तो किसी और को मिल गया। आपका जो मकान नंबर छः है या मकान नंबर सात है, जो भी है, जो इसके आगे के मकान है, वो तो सोल्ड ऑफ हो ही जाएंगे ना, वो क्यों नहीं बेचेगा, ये तो भाई खाली पड़े हैं मकान। अब अगर आपकी किस्मत अच्छी है तो आपको मिल सकते हैं, लेकिन गारंटी नहीं है कि आपको ये मिलेंगे। और अगर आप बात करते हैं अगले आने वाले पचास मकानों की या फिर दस मकानों की, जो भी आपका जो यहाँ पर मेमोरी ब्लॉक्स हैं आगे के, तो कोई गारंटी नहीं है कि वो फ्री है नहीं, क्योंकि आपका जो कंप्यूटर है उसमें कोई और इंटीजर और कोई और डेटा स्टोर ज़रूर से कर देगा और उसकी मर्ज़ी है यार, वो करेगा, क्योंकि आपने तो सिर्फ यहाँ पर छः ब्लॉक्स मांगे ना इंट साइज़ के। अगर आपने एक इंटीजर एरे बनाया तो आपने इंट साइज़ के छः ब्लॉक्स माने मांगे, तो आप क्यों आगे की मेमोरी पर नज़र डालोगे, ठीक है। तो आप शुरू से ऐसा कर सकते हो कि आप शुरू से ही छः मकान खरीद लो, उनमें से तीन मकान यूज़ करो और कभी भी आप एक और मकान यूज़ कर सकते हो। क्योंकि एरेज की शक्ति क्या होती है कि उसमें जो आपका अपडेशन होता है और एक्सेस होता है वो बहुत फास्ट होता है, ठीक है। तो एरेज में सबसे बड़ी हमारे पास जो एडवांटेज होती है वो यही होती है कि आप एक्सेस कर सकते हो एलिमेंट को, बेस एड्रेस से कैलकुलेट कर सकते हो फिफ्थ एलिमेंट का क्या एड्रेस होगा, बेस एड्रेस से आप कैलकुलेट कर सकते हो फोर्थ एलिमेंट का एड्रेस क्या होगा। और ऐसा क्यों हो पाता है संभव? क्योंकि ये एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक लगे रहते हैं, ठीक है। अगर मान लो यहाँ पर आपका मैदान है एक, जिसमें वन से लेके हर किलोमीटर पे एक एक वो लगा हुआ है माइलस्टोन, थ्री फोर फाइव, ठीक है, और ये किलोमीटर्स हैं, यहाँ तक एक किलोमीटर, यहाँ तक दो किलोमीटर, यहाँ तक तीन किलोमीटर, चार किलोमीटर, पाँच किलोमीटर। तो आप यहाँ पर मान लो आपने अपने आदमी लगा रखे हैं, पहला आदमी, दूसरा आदमी, तीसरा आदमी, चौथा आदमी, पांचवा आदमी, ठीक है। अब अगर आपसे कोई पूछता है कि पांचवा आदमी कितना दूर है और वहाँ पर जो निशान लगा हुआ है वो कितने का लगा हुआ है, मान लो ये दिल्ली से, जो दिल्ली है हमारा, वहाँ से कोई रूट है मान लो, और वहाँ से यहाँ पर कितने किलोमीटर्स दूर है, मान लो ये 190 किलोमीटर्स दूर है, तो ये 191 किलोमीटर दूर होगा, ये 192 किलोमीटर दूर होगा, ये 193 किलोमीटर दूर होगा, ये 194 किलोमीटर दूर होगा। तो अगर कोई आपसे पूछता है कि तीसरा आदमी दिल्ली से कितनी दूर है, तो आप बिना कुछ सोचे समझे, बिना कुछ जाए तीसरे आदमी तक बता सकते हो कि वो 192 किलोमीटर दूर है, क्योंकि आपको पता है कि ये 190 किलोमीटर दूर है। तो आप बेस एड्रेस से पता लगा सकते हो आगे के एड्रेस का जो एड्रेस है, और डायरेक्टली पॉइंटर को डी रेफरेंस करके आप उसकी वैल्यू को अपडेट कर सकते हो, या फिर आप उसकी वैल्यू को अगर चाहो तो एक्सेस कर सकते हो, आपको पता रहेगा उसमें क्या है। तो एरेज में एक्सेस फास्ट होता है, इसलिए हम लोग यूज़ करते हैं। सो आई होप ये चीज़ समझ गए होंगे। हम आगे अभी क्या करेंगे, अपना कोडिंग एनवायरनमेंट सेटअप करेंगे और माई एरे को एक स्ट्रक्चर के तौर पे हम इंप्लीमेंट करेंगे। तो मैं थोड़ी सी इंप्लीमेंटेशन इसी वीडियो में क्विकली बता देता हूँ, फिर कोडिंग तो हम करने ही वाले हैं। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं एक स्ट्रक्ट बनाऊँगा, एक स्ट्रक्चर बनाऊँगा, स्ट्रक्ट माई एरे। आप टाइप डेफ कीवर्ड यूज़ कर सकते हो, ठीक है, बट मैं यहाँ पर जो कोर इंप्लीमेंटेशन है उस पर फोकस कर रहा हूँ। तो आप स्ट्रक्ट माई एरे बनाएंगे, यहाँ पर ब्रैकेट खोलेंगे, आप यहाँ पर एक साइज़ दे देंगे, ठीक है। मान लो आपने यहाँ पर दे दिया साइज़, तो हमारे कौन कौन से साइज़ थे, हमारा एक तो टोटल साइज़ था, एक यूज साइज़ था, ठीक है। तो आपने लिख दिया इन टोटल साइज़, एक हो गया आपका क्या, एक हो गया आपका यूज्ड साइज़, ठीक है, और इस तरह से आप लोग जो है अपना बना सकते हो स्ट्रक्चर और आप इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हो सच दैट जो आपका टोटल साइज़ है इतने मेमोरी ब्लॉक जो है रिजर्व हो जाए। तो मेमोरी टू बी रिजर्व्ड, ये मेमोरी टू बी रिजर्व्ड है, ठीक है, ये मेमोरी मैं रिजर्व करने वाला हूँ। और जो यूज साइज़ है ये मेमोरी टू बी यूज्ड है, टू बी यूज्ड, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग डायनामिकली मेमोरी एलोकेट कर सकते हैं और उसके बाद हम लोग उसमें से कुछ यूज़ कर सकते हैं, मेमोरी का कुछ पार्ट यूज़ कर सकते हैं। और एक हमारा पॉइंटर भी होगा जो कि स्टोर करेगा क्या, हमारा जो एरे है उसका बेस एड्रेस। तो हम देखेंगे इसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है उसको हम लोग जो है देखेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में क्या होगा कि हम इम्प्लीमेंटेशन देखेंगे, इसको कंप्लीट करेंगे और मैं इसको आईडी में कंप्लीट करूँगा, वाइट बोर्ड में नहीं करना चाहता। तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इम्प्लीमेंटेशन देखेंगे। अगर आप चाहते हो इसकी इम्प्लीमेंटेशन को कंप्लीट करना, ठीक है, तो आप इसको ज़रा मुझे करके दिखाओ नीचे कमेंट सेक्शन में अगर आप कर सकते हो तो, and I will be very happy अगर आप करते हो और मुझे कुछ अटैम्प्ट दिखाते हो नीचे। बट अगले वीडियो में हम लोग जो है इसको करने ही वाले हैं, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात है नहीं। सो ये जो नोटबुक है ये मैं आप लोगों को जो है शेयर कर दूंगा और मैं काम एक करूँगा क्या कि पूरा जिप करके ये फोल्डर आप लोगों को दे दिया करूँगा। तो क्या होगा ना कि आप लोग आराम से जहाँ भी नेविगेट करना है वहाँ कर लोगे। मैंने यहाँ पर पी डी एफ्स बना रखी हैं, काफ़ी चीज़ें बना रखी हैं, ड्रॉ और डायग्राम्स बना रखे हैं। आराम से इस पूरे कोर्स में जो जो काम मैं करता जा रहा हूँ सब आप लोगों को देता जा रहा हूँ। आप लोगों को बस करना क्या है कि यार मेरी ये playlist को शेयर करना है दोस्तों के साथ अपने। अगर आप ऐसा करते हो तो मैं इस तरह की वीडियोज़, इस तरह के, अ, नोट्स और ये सब चीज़ें आप लोगों के लिए लेकर आता रहूँगा। ये नोट्स मैंने आप लोगों के लिए बना रखे हैं, सारी डिटेल्स हैं इसमें। और कभी भी ऐसा नहीं होगा कि आप लोगों ने कोर्स कर लिया और आपको दोबारा वीडियोस देखने पड़ गए छः महीने के बाद, क्योंकि यार नोट्स रहेंगे ना आपके पास, तो एक बार आपको कोर्स करना है और उसके बाद आप लोगों का काम जो है सेट है एकदम डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिथम की जब तक बात आती है। तो यार प्लीज़ मैं कहूँगा कि इस वीडियो को लाइक करते रहिए। मैंने देखा शुरू के वीडियोस में आप लोग लाइक कर रहे थे, नीचे लाइक करना लोगों ने कम कर दिया है। So I just want you guys to like यार, कीप अप द इंथू। और अगर आप टेम्पो हाई रखोगे तो यार मैं भी अपना टेम्पो हाई रखूँगा। सो आई होप कि आप लोगों ने इससे काफ़ी कुछ सीखा होगा। हम इम्प्लीमेंटेशन करेंगे अपने इस ADT की आने वाले वीडियोस में, और, uh, आई होप कि आप लोग शेयर करोगे और मेरी बात को टालोगे नहीं यार, प्लीज़ शेयर कर देना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.